Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज सोच रहा था कि किस पे वीडियो बनाऊं, आधा घंटे सोचा, टॉपिक नहीं समझ में आ रहा था। फिर याद आया कि एक पेशेंट मैंने उन्हें ठीक किया था और कुछ महीनों पहले ही ये पेशेंट मेरे पास क्लिनिक में आए थे, बाहर से आए थे, वीडियो वगैरह देख के आपके जैसे। तो वो मेरे पास आए और कुछ लक्षण उन्होंने बताया। Gastritis के वो पेशेंट थे और क्रॉनिक Gastritis के पेशेंट थे, मतलब अप्रॉक्स मान लीजिए कि 30-35 साल से उन्हें Gastritis की प्रॉब्लम थी, IBS की उन्हें प्रॉब्लम थी। उनके अंदर कुछ मैंने एक ऐसे इम्पॉर्टेंट लक्षण देखे कि बस मुझे एक ही दवा याद आई और वो दवा मैंने उन्हें प्रिस्क्राइब की और उससे उन्हें बहुत आराम लगा, उनकी समस्या ठीक हो गई। तो क्रॉनिक Gastritis का ये केस मैं आपसे आज डिस्कस करूंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो प्लीज़ subscribe करें। फ़ायदे क्या हैं, मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, हर दिन live आता हूँ, वहाँ पर आप मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं youtube पर ही live चैट के थ्रू। और साथ ही साथ आप मुझे ईमेल करें, मेरे email ID kirtivikramsinghparihar, ये मेरा नाम है, at the rate Gmail dot com लगाएं, नीचे लिखा हुआ है, आप देख लीजिएगा। उस ईमेल आईडी पर आप ईमेल करें, अपना नाम लिखें, अपनी समस्या लिखें या कुछ होम्योपैथिक रिलेटेड कुछ पूछना है वो आप लिखें और भेज दें। एक स्क्रीनशॉट इसी वीडियो का डालना मत भेजिएगा। मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स के लिए कंसल्टेंसी बिल्कुल फ्री है, बस मैसेज आएगा, पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। उनकी एज लगभग मेरे हिसाब से 70 प्लस थी और वो मेरे क्लिनिक में आए थे, थोड़े दूर से आए थे, हालांकि एमपी से ही आए थे, लेकिन थोड़ा आ, मेरे डिस्ट्रिक्ट से काफ़ी दूर से वो आए थे और क्लिनिक में आए, सुबह आए, हालांकि मैं शाम को मिलता हूँ तो 5 बजे तक वो रुके मेरे क्लिनिक में। फिर मैं उनसे मुलाकात की मैंने, तो मैंने ये देखा सबसे पहले कि वो बहुत पतले दुबले थे, बहुत ही ज़्यादा पतले दुबले थे। उसके बाद क्योंकि मेरे क्लिनिक में एक पेशेंट और बैठे हुए थे और वो लोकल पेशेंट थे, तो मैंने सोचा कि पहले उन्हें देख लूँ और उसके बाद फिर मैं पेशेंट को आराम से देखूँगा। वो दूर से आए थे तो मैंने सोचा कि उन्हें टाइम देना चाहिए, तो एक लोकल पेशेंट थे तो मैंने उन्हें दवा दी। दवा देते देते मैं ये देख रहा हूँ कि जो पेशेंट बैठे हुए हैं वो काफ़ी एक्टिव है, मतलब इधर उधर इधर उधर उनका दिमाग काफ़ी चल रहा है और उन्हें पसीना आ रहा है, एसी चल रहा था लेकिन फिर भी पसीना उन्हें काफ़ी आ रहा था, काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा था। तो बस इतना ऑब्ज़र्व किया, एक पेशेंट थे उन्हें दवा दी और फिर उसके बाद वो पेशेंट मेरे पास आए। मैंने उनसे पूछा कि क्या समस्या है, वो बताया कि मुझे लगभग 30 से 40 साल से पेट की समस्या है, जब भी मैं मोशन करने जाता हूँ तो अच्छे से पेट साफ़ नहीं होता है, कॉन्स्टिपेशन रहता है और कभी-कभी लूज़ मोशंस भी होते हैं। ये सुनकर मुझे IBS समझ में आया कि IBS की प्रॉब्लम है, लेकिन उनके रिपोर्ट्स मैंने देखे तो उन्हें Gastritis की प्रॉब्लम है, थोड़ा सा पैथोलॉजिकली कभी-कभी उनके इसोफेगस में इरोजन्स भी होते हैं, छाले भी होते हैं और एसिडिटी की काफ़ी प्रॉब्लम है उन्हें और पेट अच्छे से साफ़ नहीं हो पा रहा है। तो ये मैंने उनकी पैथोलॉजी से समझने की कोशिश की, लेकिन उस बीच आ, कुछ और सिम्टम्स वो बताने लगे और उन्हें बोला कि आ, बेटा आ, मुझे लगभग ये प्रॉब्लम तीस पैंतीस चालीस साल से, अब उनका एग्जैक्टली तो मुझे याद नहीं कि शब्द क्या थे, लेकिन समरी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। उन्होंने बोला कि तीस पैंतीस चालीस साल से है, मोशन कभी लूज़ होते हैं, कभी आ, मतलब सही से होता नहीं है उन्हें और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है। उनका एक चीज़ मेरे दिमाग में हमेशा एक सिम्टम, उन्होंने एक सिम्टम बोला था कि वो खाते खूब हैं, बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं, खाने में कोई कमी नहीं है, लेकिन कभी भी उनका वज़न नहीं बढ़ा है। मतलब बचपन से आज तक उनका वज़न बिल्कुल भी नहीं बढ़ा है और बचपन से आज तक वो सब खा रहे हैं, यहाँ तक कि नॉनवेज भी खा रहे हैं और अच्छा दबा के खा रहे हैं, लेकिन नहीं बढ़ा है। एक और सिम्टम बताते बताते उन्होंने बताया, एंजाइटी वगैरह तो बताया कि चिड़चिड़ापन बहुत जल्दी है, बहुत जल्दी चिड़चिड़ा जाता हूँ, गुस्सा बहुत जल्दी हो जाता हूँ। लेकिन एक और चीज़ उन्हें उन्होंने मुझसे बताई कि वो जब खाना खाते हैं ना, तो जैसे ही खाना पेट में जाता है, जितना खाना पेट में जाता है उतनी गैस बनती है, लेकिन भूख खूब लगती है। ऐसा नहीं है कि भूख नहीं लगती, जैसे ही पेट में खाना गया, गैस बनी, और ऐसा नहीं कि आदमी गैस बनी तो खाना खाना बंद कर देगा, खाना खाता रहेगा लेकिन गैस बनती रहेगी और खाने के बाद बहुत ज़्यादा और गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम होगी और सुबह और रात में कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम बनी रहती है। ये समस्या उन्हें बहुत सालों से है, बीच में कभी ज़्यादा हो जाती है तो मोशन में थोड़े से स्टूल के साथ हल्का ब्लड भी आने लगता है, म्यूकस भी आने लगता है। अभी उनको ये समस्या फ़िलहाल जब मेरे पास आए थे तो ये नहीं थी, डिसेंट्री की प्रॉब्लम नहीं थी, IBS और Gastritis की प्रॉब्लम थी। इस बीमारी में Gastritis के लिए आप जानते हैं, अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो मैं रिकमेंड करता हूँ हाइड्रेस्टिस, नक्स वोमिका, मर्कसॉल जैसी मेडिसिन। लेकिन उस दिन न जाने क्यों मुझे आयोडम ध्यान में आ रही थी, तो मैंने थोड़ा सा आयोडम देखी और मुझे आयोडम के सिम्टम्स मिले। तो मैंने उनसे एक सवाल और किया कि क्या आपको हाइपरथायराइडिज्म या थायराइड की समस्या है? उन्होंने बोला नहीं, मैं बहुत बार टेस्ट करा चुका हूँ, थायराइड वगैरह की समस्या उन्हें नहीं थी। उसके बाद एक सवाल और किया कि उन्हें डायबिटीज़ वगैरह तो नहीं है, तो उन्होंने ये भी बोला कि मुझे डायबिटीज़ की समस्या भी नहीं है। तो फिर मुझे लगा कि नहीं, मैं आयोडम दे के देखता हूँ एक बार। तो मैंने आयोडम 200 डॉक्टर रेकवेग की मेरे पास थी पैक सीसी, वो दी और साथ में उन्हें कुछ नहीं दिया, बाकी कोई दवा नहीं दी। आ, मैंने एक गोली, खाली गोली, मतलब उन्हें ऐसा ना लगे कि बिल्कुल ही दवा नहीं दे रहा हूँ, तो क्योंकि बहुत दूर से आए थे तो दो तीन खाली गोली <laughs> मैंने उन्हें दी। शायद आज ये वीडियो देख रहे हो तो उनको पता चल गया हो कि वो खाली गोलियाँ हैं। <laughs> लेकिन उनको मैंने बहुत सारी बड़ी बड़ी सीसी में प्लेसिबो मतलब खाली गोली दी और सिर्फ आयोडम ही दी। 200 पोटेंसी में दो बूंद उन्हें वहीं पर क्लिनिक में दी। और उसके बाद मैंने छोटी सी सीसी में आ, मतलब वही 200 की जो डॉक्टर रेकवेग की सीसी आती है 11 एम एल की, वो दे दी उनको। और मैंने बोला कि इसे आप लगभग पंद्रह दिन में एक बार लीजिएगा और बाकी ये दो मेडिसिन जिसमें कुछ भी नहीं था वो छः गोली सुबह शाम लेते रहिएगा और पंद्रह दिन लेने से पहले मेरे को फ़ोन करके बताइएगा। तो पंद्रह दिन गुजरे, पंद्रह दिन बाद तो उनका फ़ोन आया। फ़ोन अमूमन मैं उठा नहीं पाता हूँ, इतने सारे फ़ोन आते हैं, तो मैं उनका फ़ोन नहीं उठा पाया। उसके बाद अगले दिन मैंने उनका व्हाट्सएप पे मैसेज, मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज आया तो वो मैं देखा और मैंने जब देखा तो आ, उनको लिखा हुआ था कि बेटा काफ़ी आराम है मुझे और ये ये आपने मेडिसिन दी है, प्रिस्क्रिप्शन में भी दिए ही दिया था उनको, और क्या करूँ। तो मैंने बोला कि आपको आराम है तो जो सुबह शाम की दवा है वो खाइए, मतलब जो प्लेसिबो थी जिसमें कोई दवा नहीं थी वो खाइए। आयोडम अभी आप पंद्रह दिन बाद मेरे को फ़ोन करिएगा बताइएगा। तो बोले ठीक है। तो फिर पंद्रह दिन बाद ऐसे ही वो मेरे पास फिर मैसेज किया, बोले काफ़ी आराम है, ये दो दवा से सुबह शाम खाता हूँ तो मेरी एसिडिटी ठीक रहती है, बहुत आराम है और चिड़चिड़ापन भी कम है। तो उस समय उनकी वो दो दवा जो है वो ख़त्म हो रही थी क्योंकि एक महीने की मैंने मेडिसिन दी थी। तो अब मैं उनको बोलता कि ग्लोब्यूल्स ले लीजिए तो वो बोलते कि क्या है ये। तो मैंने बोला कि मैं यहाँ से आपको कुरियर करा देता हूँ। फिर वो एक महीने और उन्होंने खाया और उसके बाद आयोडम जो है वो मैंने रिपीट नहीं की, बस सिर्फ एक ही बार मैंने दी। मतलब शुरुआत में जो क्लिनिक में मैंने उनको आयोडम दी थी रिपीट नहीं की।
अब एक डेढ़ महीने बाद आ, मतलब पंद्रह पंद्रह दिन ऐसे ही दो बार तीन बार गुजरे, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है, शायद एक महीने या दो महीने बाद शायद। और दो महीने बाद फिर व्हाट्सएप आया और वो बोले कि इस बार जो है वो दवा थोड़ा कम असर कर रही है, लेकिन पहले से मुझे बहुत आराम है, लगभग एट्टी परसेंट ठीक है। तो फिर मैंने बोला कि वो आयोडम आपके पास रखी हुई है टू हंड्रेड में, दो बूंद और पी लीजिए। तो दो बूंद उन्होंने पी। उसके बाद तीन दिन बाद उनका मैसेज आया कि थोड़ा सा समस्या बढ़ रही है तो मैं क्या करूँ? मैं बोला कुछ नहीं करिए, आप मेडिसिन लीजिए, वो जो गोलियाँ हैं वो तीन बार कर दीजिए, दो बार की जगह ठीक हो जाएगा। तीन बार कर दिए। क्या होता है कभी-कभी कोई दवा जो बहुत फ़ायदा करती है उसे लेने से कभी-कभी थोड़ा सा सिम्टम्स बढ़ते हैं, तो वो चीज़ हुआ था उनको। तो दो चार दिन में वो सिम्टम्स अपने आप ठीक हो गए और बाकी सिम्टम्स भी ठीक हो गए। फिर उनका मैसेज मेरे पास तीन चार महीने बाद आया, अभी छः महीने की बात थी, अभी कुछ दिन पहले आ, ये मैसेज आया कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, क्या मैं आ सकता हूँ? तो मैं बोला जब आप ठीक हो गए हैं तो आने की क्या ज़रूरत है। तो आ, ये थी कहानी आयोडम की। Gastritis के केसेस में ये पहली बार मैंने आयोडम प्रिस्क्राइब की और सिम्टम्स देख के प्रिस्क्राइब की। एक और आयोडम में एक सिम्टम आप अगर आप मटेरिया मेडिकम पढ़ते हैं, और मैं ज़्यादातर विलियम बोरिक मटेरिया मेडिका पढ़ता हूँ, तो वहाँ पर एक सिम्टम आयोडम में लिखा हुआ था। जब मैं क्या कहते हैं उनका सिम उनका कॉन्स्टिट्यूशन देखा तो मुझे लगा कि आयोडम हो सकता है, तो मैंने आयोडम उन्हीं के सामने पढ़ी तो मुझे एक सिम्टम पढ़ने को मिला और वो सिम्टम था कि ये क्रॉनिक इन्फ्लामेशन के लिए बहुत ही बढ़िया दवा है। तो क्योंकि मैं पैथोलॉजिकली काफ़ी देखता हूँ, कोई मेडिसिन अगर ठीक करना हो तो मुझे पैथोलॉजी भी मिलनी चाहिए, तभी वो मेडिसिन असर करती है, ऐसा मैं मानता हूँ। और क्योंकि क्रॉनिक इन्फ्लामेशन लिखा हुआ था, तो क्योंकि उनको क्रॉनिक Gastritis और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम थी, तो मुझे लगा कि फ़ायदा करनी चाहिए और यही चीज़ मैंने देख के वो मेडिसिन दी और बहुत बढ़िया फ़ायदा हुआ। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन देखिए तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.